नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हाजिर हूं मैं एक नई वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। और हमारे पास एक नई हथेली आई है, हम इसका एक विश्लेषण करके आप लोगों को देंगे। उससे पहले आप लोगों से एक निवेदन करना चाहूँगा कि जिन व्यूअर्स ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जब ये वीडियो चल रही है इसके नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, आपको वो बटन दबाना है। साथ ही घंटे का एक आइकन आएगा, उसको भी दबाना है। सबसे पहले पामिस्ट्री से, हस्तरेखा से रिलेटेड महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए। अगर इस हथेली को हम देखते हैं तो बहुत सुंदर हथेली है, और अगर देखो मेहनत भी है इस हथेली में और एक अच्छी सोच भी ये हथेली लिए हुई है। और दूसरी बात है, वर्तमान समय में संघर्ष की स्थिति को भी बता रहा है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन इस हथेली में देखने को मिल रही है। बुद्ध पर्वत से एक रेखा सीधा गुरु पर्वत की ओर जा रही है। ये कोई हृदय रेखा भी नहीं है, ये कोई जो है आपकी माइंड लाइन भी नहीं है, ये एक बुद्ध की रेखा है जो बुद्ध पर्वत से जो है गुरु से युक्त बना रही है। बहुत सुंदर रेखा ये। अगर ये बुद्ध से और गुरु तक कोई रेखा इस तरह से पहुंचती है तो व्यक्ति को अत्यधिक सफलता मिलती है और इनकी जो सफलता है वो मिलेगी, मिलने लगेगी चालीस वर्षों के बाद से निरंतर। और जो इनका भाग्योदय है, भाग्योदय जो है बहुत मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम के बाद कहीं जाके बयालीस से पैंतालीसवें वर्ष के बीच में इनका भाग्योदय जो है दिखाई दे रहा है। इस रेखा का होने से एक चीज़ इंगित करती है कि आप में नेतृत्व, प्रतिभा और महत्वाकांक्षाओं की कभी कमी नहीं रहेगी। अगर हम बात करते हैं आपका अंगूठे का, आपका अंगूठा भी बहुत सुंदर है, बहुत सुंदर इच्छा शक्तियां हैं आपके जीवन में कुछ करने की, और आपका जो तर्क शक्ति है वो भी बहुत बेहतर है। इन दोनों के बीच में एक बहुत सुंदर जो है बहुत गोलाई लिए हुए आँख के आकार का योग की आकृति बनती हुई दिखाई दे रही, बड़ा शानदार है। ऐसे जो व्यक्ति होते हैं बहुत भाग्यशाली होते हैं और ऐसे जातकों को खुद की मेहनत के पैसों का खुद का घर मिलता है। आपको जरूर अपनी मेहनत के पैसों का अपने घर का सुख मिलेगा। कभी-कभी तो ऐसा भी देखने में मिलता है कि ऐसे लोगों को पुश्तैनी घर भी मिल जाता है। दूसरी बात, आप भावुक भी होंगे, भावुक किस्म के व्यक्ति होंगे, इमोशनल भी होंगे। खास तौर पे आपका जो ये चंद्रमा है बहुत जो है गद्दी नुमा और बहुत सुंदर जो है दिखाई पड़ रहा है ये चित्र।
तो ऐसी स्थिति में नाजुक हृदय के व्यक्ति होता है, आप नाजुक हृदय के भी होंगे। दूसरी बात, ऐसा जो व्यक्ति होता है तहजीब पसंद होंगे, अच्छे सलीके से जीवन जीना आपको अच्छा लगता है, कम पैसे में भी आप बहुत अच्छे से रह लेते हैं। और एक शानदार लक्षण लिए, शानदार लकीर लिए आपकी हथेली है। एक शानदार, ये देखो, मैं देखता हूँ, आप भी देखो, ये दिखाई दे रही है ना, Mangal rekha दिखाई दे रहा, बहुत सुंदर रेखा है। जीवन रेखा की सहयोगी रेखा इसको कहा जाता है। Mangal rekha है, बहुत सुंदर स्थिति में है, मंगल पर्वत पे है, इंगित कर रही है आप अत्यंत प्रतिभाशाली और तीव्र बुद्धि के होंगे। सोचने समझने की शक्ति आप में विशेष रूप से मौजूद होगी और जीवन में जो निर्णय एक बार लेंगे उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। ऐसे जो जातक होते हैं जिनकी Mangal rekha इस तरह से साफ सुथरी होती है, कोई एक उद्देश्य लेकर आगे बढ़ते हैं और जब तक उस उद्देश्य या लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो जाती है तब तक आप जैसे लोग विश्राम नहीं करते हैं। आपका व्यक्तित्व अपने आप में अत्यंत प्रभा प्रतिभाशाली होता है, प्रभावशाली हो जाएगा आने वाले समय पे। अगर हम देखें, एक सुंदर और रेखा है आपके हथेली में, बहुत ही पावरफुल रेखा जिसको कहेंगे, ये आपकी जीवन रेखा है और इस रेखा से निकलती हुई जो बुद्ध की ओर चलती जा रही है, अभी पुष्ट रूप में नहीं पहुंची है मगर पहुंची ही रही है, एक दो सालों में पहुंच जाएगी। बहुत सुंदर है, पूर्ण और स्पष्ट जब हो जाएगा और बुद्ध पर पहुंचने पर आपको व्यापार में अचानक बहुत बड़ा लाभ ये देगी। ये व्यापारिक बुद्धि देती है और व्यक्ति को व्यापार के क्षेत्र में बहुत बड़ा लाभ की प्राप्ति होती है। और जब हम धन और संपदा की बात करते हैं ना, तो शनि रेखा, भाग्य रेखा देखना जरूरी होता है। आपकी भाग्य रेखा चंद्र क्षेत्र से शुरू हो रही है, ये बहुत ज़्यादा मेहनत कराती है, बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा प्रयत्न के बाद तब जाके कहीं बयालीस से पैंतालीसवें साल के बाद जो है चैन आता है और व्यक्ति डेली की अर्निंग करता है। और मैंने पहले की वीडियो में भी बताया है, ये रेखा जो होती है बहुत ही व्यक्ति को जो है बहुत पैसा वाला बनाती है। और आपका सवाल भी था क्या मैं करोड़पति बनूंगा? मैं कहूँगा हाँ, मगर अभी नहीं, पैंतालीसवें वर्ष के बाद करोड़पति जो बनोगे, पैंतालीसवें वर्ष के बाद आपके पास ऐसा धन आएगा, अभी नहीं आएगा, लाखों में आ सकता है, अभी इसका प्रभाव पड़ेगा, ठीक है ना। ये लंबी है, प्रगति की निशानी है, अपना घर अपना वाहन भी देती है, बहुत सुख देती है ये।
और बयालीस से पैंतालीस साल के आसपास भाग्योदय कराती है। और आप देख रहे होंगे शनि पर्वत पे जाके एक रेखा गुरु की तरफ जो है इशारा कर रही है। ऐसे में व्यक्ति उच्च पद तथा प्रतिष्ठा अपने जीवन में प्राप्त करता है और समाज में सम्मान पाएंगे, सफलता के उच्च शिखर को छुएंगे। और आपने कहा ना मैं अध्यात्म में जा पाऊंगा नहीं जा पाऊंगा, अगर ये शनि रेखा भाग्य जो है गुरु से युक्त बनाता है तो व्यक्ति बहुत सफल होता है अपने क्षेत्र में। और जीवन में जो खुशियां बेहतर ढंग से आएंगी वो आएंगी चालीसवें वर्ष के बाद। जो भौतिक सुख हुआ, दाम्पत्य जीवन का सुख हुआ, परिवार का सुख हुआ, वो आएगा आपको चालीस वर्ष के बाद बेहतर ढंग से। ऐसा नहीं कि तब तक ऐसा ही रहेगा, ऐसा नहीं है, मगर उसके बाद बहुत बढ़िया आने वाला है। और आप देखो आपके उंगली में एक रेखा और है, ये इस तरफ से चंद्रमा की ओर आ रही है और चंद्रमा बहुत सुंदर है। जब जीवन रेखा से कोई चंद्रमा की ओर रेखा जा रही हो तो जो इंगित करती है आप शिक्षा के लिए विदेश यात्रा कर सकते हैं, साथ ही साथ शिपिंग हुआ, इंपोर्ट हुआ, एक्सपोर्ट हुआ और फूड बिजनेस में हाथ आजमाएंगे तो बहुत धनवान जो है ऐसे व्यक्ति हो जाते हैं। अगर हम बात करते हैं अब आपके ग्रह नक्षत्रों की, सुंदर ढंग से देखो, मैंने कहा ये अंगूठा है और अंगूठे के नीचे के भाग को हम शुक्र पर्वत कहते हैं। आपका शुक्र पर्वत वर्तमान में बहुत ज़्यादा जो है दोषयुक्त है, बहुत ज़्यादा रेखाएं इसको काट रही है। तो व्यक्ति के मन में जब बहुत ज़्यादा चिंता हो जाती है, व्यक्ति बहुत ज़्यादा सोचने बैठ जाता है, तब ये रेखाएं जो है हमारे हाथ में उभर के आती है। वर्तमान में ये मानसिक चिंता दे रही है आपको, बहुत ज़्यादा सोच भी रहे हैं, बहुत ज़्यादा चिंता भी कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा कठिनाई के बाद भी अभाव की स्थिति बनी हुई है। दूसरा, ये सुख का भी कारक है। जब सुखों में थोड़ी कमी आनी शुरू हो जाती है तो इस तरह की रेखाएं व्यक्ति के जीवन में आनी शुरू हो जाती है। दाम्पत्य सुख हो, पारिवारिक सुख हो, भौतिक सुख हो, उसमें जब कमी आने बैठ जाती है और मानसिक परेशानी ज़्यादा बढ़ जाती है तो इस तरह से व्यक्ति के जीवन में जो है शुक्र दोषयुक्त हो जाता है। जब दोषयुक्त होता है तो परेशानियां देता है। मैं इसका बहुत सुंदर जो है उपाय आपको दूंगा, उन उपायों को जरूर करिएगा, निश्चित ही जीवन काल में फायदा होगा। आपकी हाथ की रेखाएं बहुत सुंदर हैं। अगर हम आपके निम्न मंगल को देखते हैं तो निम्न मंगल आपका काफ़ी अच्छा है, काफ़ी उभरा हुआ है, तो एनर्जेटिक स्वभाव होगा।
ऊर्जा होगी आपके जीवन में, स्फूर्ति होगी, मगर कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन की स्थिति भी ये बता रहा है कि जीवन में डिसीजन लेने की क्षमता और थोड़ा उलझनपन भी आपके जीवन में होगा। अगर हम बात करें तो जीवन रेखा से एक रेखा निकल के इस तरह से जा रही है, प्रोग्रेस लाइन जिसको कहते हैं। इस रेखा का मतलब होता है कि व्यक्ति को विदेश यात्रा का मौका मिलेगा और राइटिंग स्किल्स के साथ साथ नेतृत्व क्षमता के गुण भी ये बढ़ाएगी। और यहाँ पे मैं देख रहा हूँ तो एक सुंदर मछली का चिन्ह भी जो है नजर आ रहा, बहुत क्लियर है। ऐसे में जातक दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति करता है, मगर आपकी उन्नति तभी होगी चालीस के बाद। जो ये लक्षण है बहुत बड़े करोड़पतियों वाले, ये दिख रहे हैं आपके हथेली में, देखो। और अध्यात्म में भी ये बड़ी रुचि दिखाता है। मछली का होना ये तय करता है कि व्यक्ति बहुत ज़्यादा सफल होगा और अत्यंत धनवान होगा, हमेशा प्रोग्रेस करेगा। ये बृहस्पति है, ये गुरु है, ये मान सम्मान देता है, प्रतिष्ठा देता है। और इसमें मछली का होना व्यक्ति बड़ा सफल होता है अपने जीवन में, अत्यंत धनवान होता है। क्योंकि नव ग्रहों में बृहस्पति को गुरु मानते हैं और जब बात गुरु की होती है तो बात सबसे बड़ी हो जाती है और गुरु का मतलब होता है सबसे बड़ा, सबसे महान। नवग्रहों में बृहस्पति को गुरु मानते हैं, मंत्रणा का कारक मानते हैं, समझाने और सलाह देने वाला ग्रह मानते हैं। और हमारे बृहस्पति का जो अधिकार है ना, वो होता है पीले रंग पर, सोने पे, वित्त पर, कोष पर, कानून पर, धर्म पर, ज्ञान पर, मंत्र पर और ब्राह्मण पर। मैंने पहले भी कहा है, ब्राह्मण मानी जाति का ब्राह्मण नहीं होता है, लेकिन जो शिक्षा में, धर्म के मामले में मजबूत हो वो ब्राह्मण। और संस्कार, आपके संस्कार कैसे होंगे, आपके संस्कार अच्छे हैं बुरे हैं, इसका निर्धारण भी ये बृहस्पति जी ही करते हैं। बहुत सुंदर है बृहस्पति, स्वयं भी उन्नति करेंगे, जो आपके संसर्ग में आएगा उसको भी उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगे, सहयोगी होंगे, स्वाभिमानी होंगे, परोपकारी होंगे। और देखा जाए तो बड़ी मात्रा में जो है आपके अंदर धार्मिक भावनाएं भी निहित हैं। शिक्षा के क्षेत्र में हो, मैनेजमेंट के क्षेत्र में हो, चिकित्सा के क्षेत्र में हो, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में हो, इन क्षेत्रों में अगर मेहनत करेंगे तो कामयाबी बहुत अच्छी मिलेगी। बहरहाल उंगलियों के नीचे वाले हिस्से जब तीसरा पोर है उसमें छेद दिखाई पड़ते हैं तो खर्चीला स्वभाव ज़्यादा रहता है व्यक्ति के जीवन में। खर्चीला स्वभाव बहुत ज़्यादा है।
इससे एक चीज़ होती है, पैसा तो आता है मगर टिक नहीं पाता है, निकल जाता है। जैसे आता है वैसे खर्चे भी आ जाते हैं, व्यक्ति पैसा बचा नहीं सकता है। इसका उपाय दूंगा, जरूर करिएगा। और जो उंगलियां हैं, कनिष्ठा हुई, अनामिका हुई, और ये कनिष्ठा हुई, अनामिका हुआ, तर्जनी हुआ, उनका झुकाव बीच की उंगली के साथ है। जब इस तरह से होता तो शनि के गुण आते हैं और जीवन में चाहे कितना भी कुछ हो, खुशियों में कमी ये देता है। तो आपका जो है उंगलियां हैं वो शनि की मात्रा ज़्यादा बढ़ा रही हैं और बृहस्पति का यहाँ पे उठा हुआ है, शनि की तरफ युक्ति है। ऐसे में शादी होने में थोड़ी देरी हो सकती है। ऐसे व्यक्तियों के अमूमन देखा गया है, जो हमने रिसर्च में पाया है कि 28 से 35 के बीच ही ऐसे व्यक्तियों की शादी होती है। अगर हम देखें थोड़ा गंभीर व्यक्तित्व भी है आपका। वर्तमान में थोड़ा शनि के गुण आ रहे हैं तो चाहे नौकरी हो चाहे व्यवसाय में हल्की अड़चन का सामना भी करना पड़ रहा है, संघर्ष ज़्यादा बढ़ा देती है ये। अगर आपका हम सूर्य देखें तो सूर्य की उंगली बहुत अच्छी, हिम्मती स्वभाव है, यश और कीर्ति पाने की इच्छा होगी हमेशा, उस तरफ ज़्यादा झुकाव आपका रहेगा। अगर सूर्य के पर्वत देखा जाए तो सूर्य का पर्वत फैला हुआ बहुत सुंदर अवस्था में है, मगर पूर्ण रूप से विकसित नहीं है। इसमें मछली का भी एक चिन्ह शानदार बनता हुआ नजर आ रहा है जो अपुष्ट अवस्था में है। जब ये पूर्ण होगा तो आपका जो काम हुआ, और फिर वही मैं कहूँगा, चालीस वर्षों के बाद से बहुत सुंदर योग आपका आ रहा है। जो आपने ठानी है ना तो मैं करोड़पति बनूंगा, तो मेहनत और लगन जारी रखिएगा। थोड़ा चालीस वर्षों तक संघर्ष आपको करना ही पड़ेगा, ऐसा नहीं कि एकदम ही आ जाए। उसके बाद आपकी मेहनत और आपने लगन के बल पे जो है बहुत अच्छा विस्तार आपका होगा। वर्तमान में बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा कठिनाई के बाद भी हल्का अभाव की स्थिति पैदा हुई है, सुखों में थोड़ी कमी है और कहीं ना कहीं कठिनाइयाँ, संघर्ष ज़्यादा चल रहा है, मगर काम हो, नौकरी हो, विस्तार नहीं हो पा रहा है। उस मेहनत का पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट नहीं मिल पा रहा है। सुंदर उपाय दूंगा। अगर हम देखें बीच की ये कनिष्ठा बहुत लंबी है, मनी मैनेजमेंट में, कम्युनिकेशन स्किल्स में, कागजों के रख रखाव में बहुत सुंदर है और सदैव ऐसा काम करना चाहते हैं कि लोग जो है आपको याद रखें। और बुध का पर्वत भी बहुत अच्छा है, वाणी की शक्ति बहुत अच्छी होगी। अभी अगर देखें तो कहीं ना कहीं एक चीज़ हमें दिखाई पड़ रही है। अगर अभी आप बिजनेस कर रहे होंगे तो उसमें मध्यम स्थिति में है। वैसे ये बता रहा है कि व्यक्ति हर कार्य को योजनाबद्ध तरीके से करता है और व्यक्ति का व्यक्तित्व भी बहुत सुंदर ये रखेगा आने वाले टाइम पे। आपका मंगल भी बहुत अच्छा, दृढ़ता और संतुलन है बना हुआ। जीवन में कैसी भी परिस्थिति आ जाए, उन परिस्थितियों को झेलने की क्षमता आपके अंदर मौजूद है। अगर खूबसूरत पर्वत के अंदर बात करें, चंद्रमा जिसको कहते हैं, बड़ा खूबसूरत चंद्रमा आपका है, बहुत सुंदर भी हैं आप, खूबसूरत सोच के मालिक भी हैं, हमेशा सकारात्मक सोचता है। तो चंद्रमा आपका बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा है और रेखाएं भी आपकी बहुत सुंदर है। मणिबंध की बात करें, मणिबंध भी आपका बहुत अच्छा है। और अगर पीछे देखें तो इस तरह से एक निशान बन रहा है, कहीं ना कहीं विदेश यात्रा के बहुत सुंदर योग बन रहे हैं। आगे एक खूबसूरत यात्रा आपकी जीवन काल में होने वाली है, बहुत सुखद यात्रा आपकी लंबी और हवाई यात्रा होने वाली है। और कहीं ना कहीं देखा जाए तो पैतृक संपत्ति का भी ये लाभ बता रहा है आपको। आने वाले समय में पैतृक संपत्ति का भी बहुत सुंदर लाभ जो है मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। आपकी जीवन रेखा की बात करें तो जीवन रेखा बहुत सुंदर ढंग से इस तरह से आके पीछे की ओर आ रही है और यहाँ से एक रेखा इस तरह निकल रही है जो विदेश यात्रा की ओर इंगित कर रही है। जीवन में एक तो चालीसवें वर्ष में आप देखोगे तो इस तरह से थोड़ा सा एक छोटा सा बर्गनुमा बन रहा है, तो अचल संपत्ति का लाभ। और एक देखोगे तो आप अट्ठावनवें वर्ष के करीबन पे अचल संपत्ति का लाभ दिखाई दे रहा है। थोड़ा चालीसवें वर्ष में थोड़ा सा ये एक राहु रेखा भी काटती हुई नजर आ रही है, तो कहीं ना कहीं भाग्य रेखा को भी काट रही है। तो पैंतीस से चालीस के बीच में धन हानि होने की भी आशंका है। थोड़ा उस टाइम राहु का ज़्यादा प्रभाव रहेगा, उस चीज़ से आपको बच के रहना है, नेगेटिविटी से बच के रहना है। वैसे जीवन में निरंतर जो है उतार चढ़ाव तो है ही, निरंतर प्रगति के योग भी बन रहे हैं, क्योंकि आपकी रेखाएं ऊपर की ओर ज़्यादा जा रही हैं, तो ये प्रगति करेगी। कम से कम अगर देखा जाए तो 26 से 27 साल तक थोड़ा ज़्यादा संघर्ष है, उसके बाद धीरे धीरे आपका संघर्ष जो है ख़त्म होने बैठे जाएगा। माइंड रेखा देखें तो बहुत सुंदर है, कल्पनाशील व्यक्ति है, चंद्रमा के और मंगल के गुण आ रहे हैं, तो शार्प माइंड होगा और जीवन काल के लिए बहुत सुंदर योजनाएं बनाते हैं ऐसे इंसान। किसी न किसी आर्ट में, किसी न किसी कला में मन हमेशा डूबा रहता है। अगर हृदय रेखा की बात करें तो हृदय रेखा भी आपकी बहुत ही सुंदर है, बहुत बढ़िया है। अगर हृदय रेखा इस तरह से आ रही है तो दिल से ज़्यादा सोचते हैं और आदर्शवादी जीवन आपका रहने वाला है। कुल मिला के अगर आपकी हथेली को देखते हैं तो वर्तमान स्थिति में चाहे आर्थिक हो, चाहे शारीरिक हो, चाहे मेहनत का काम हो, कहीं ना कहीं जो है संघर्ष की स्थिति चल रही है। बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम के बाद भी कहीं ना कहीं जो है अभाव की स्थिति बनी हुई है। मानसिक परेशानी ज़्यादा चल रही है, सोच ज़्यादा रहे, चिंता ज़्यादा कर रहे हैं और उन सोच और चिंता के कारण जो है मन को थका देने वाली चिंता जो है आपके मन के अंदर है। रोजगार के लिए थोड़ा ज़्यादा मेहनत आप कर रहे हैं, मगर जो है आने वाले समय में जो इच्छाएं हैं, जो निशान हथेली में है, निश्चित ही जो है आपकी इच्छाओं की पूर्ति जरूर होगी। और चालीसवें वर्ष के बाद तो धन के मात्रा में और पैंतालीस में आते आते जो है करोड़पति के योग आपके निश्चित ही तौर पे ही बन रहे हैं, जो आपका सवाल भी था। और प्रतिष्ठा के क्षेत्र में बहुत अच्छे रहेंगे आप, मगर थोड़ा आपका व्यवहार खर्चीला ज़्यादा रहेगा। थोड़ा आपको खर्च पर्च पे थोड़ा सा जो है अपनी मनी मैनेजमेंट की क्षमता को बढ़ाना होगा। पैसा जरूर आएगा, आप निश्चिंत रहें और अपनी मेहनत और अपनी लगन को जारी रखें। इसके अलावा भी कुछ रह जाता है, कुछ आपने पूछना है तो मुझे व्हाट्सअप ज़रूर करिएगा। हाँ, एक बात का ज़रूर ध्यान दिला दूँ कि जो मैं उपाय भेज रहा हूँ वो उपाय विधि के अनुसार दिए हुए टाइम तक, दिए हुए टाइम के अनुसार करिएगा, निश्चित ही जीवन काल में सफलता की प्राप्ति होगी। वो जो उपाय है बहुत पावरफुल है, समझ में नहीं आएगा तो मुझे कॉल करके बताइएगा, तो मैं निश्चित ही आपको जो है उनको पूरी तरह से समझा के आपको बता लूँगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी।
तो एक छोटा सा विश्लेषण था। अगर आपको भी अपनी हथेली का विश्लेषण करवाना है तो दिए गए नंबर पे आप फ़ोन कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। हाँ, जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।